जैशी गन्जी हरार महादेव मैं हूँ अचारे संध्या सक्से नाम आलक्षी जोतिशादात्मी संस्तान की तब से दा सीक्रेट रश्रिफ शक्तित अंत्र मंत्र और संध्या सक्से नैस्ट्रो की तब से आप सभी का स्वागत करती हूँ आप सबका दिन शुब हो पवित्र हो अब हम आज की राशी फल बताते हैं उसे पहले बगवाण शिगरती वना से प्रातना करते हूँ कि सभी बड़ों को सभी छोटों को और जो मेरे हम उम्रें उन सबको बहुत बहुत प्यार और आप सभी का ध्यान रखें स्टार्ट करते हैं मेश राशी से तो मेश राशी वालों आपका परिवार आपका प्यार आपका पैसा सभी के वारे में आपको बताऊंगी तो आपकी सिहत अच्छी रह सकती है और आपका जो प्यार है आपका जो परिवार है आपका जीवन समतल बना रहेगा यानि की बहुत खराब भी नहीं है, बहुत अच्छा भी नहीं है, बालन्स लाइफ है, मेश राशी वालो, आपको चंद बाग्यों पाए करने है, भगवान चंदर देब का ध्यान कीजिए, उनको थोड़ा जल चड़ाएगे, सफेद रंग आपके लिए शुब रहेगा, या क्रीम क् और नेक्स नमबर पे वरशिव राशी, आपके जो है, लव लाइफ आपके अच्छी रहने वाली है, शाधिशुदा जिन्दगी, आपका वेवसाय सब अच्छा रहने वाला है, और किसी पुराने काम में आपको सफलता मिलेगी, हो सता है कोई बहुत समय से रुका हुआ बन जाए, स्वास्त में हलका फुलका थका वटा सकती है, रुशिव राशिव राशिवालो, चन्मा के उपाई के साथ साथ आपको भगवाण शिव की पासना करना, चाहिए भगवाण शिव की पासना कीजिए, दो नमबर आपके लिए चरहेगा, क्रीम क्लर आपको पहना और भगवाण शिव को यदि आप जल चढ़ाते हैं, दूद में कचे दूद में मिलागे, तो निश्यत रूप से आपके लिए फायदा होगा, अब रहते हम बात करते हैं मिथन राशिवालों की, तो मिथन राशिवालों आपके लिए सुकत महल बना हुआ है, आपका टाइ ही रहेंगे, कुल मिला की मिथन राशिवालों आपका दिन अच्छा है, बढ़िया है, चार नंबर आपके लिए शुब रहेगा, आपको हरा या फिरो जिरंग धारन करना चाहिए, बगवाण श्री गर्पती मराज की सेवा पूजा पाट नुस्ठान करेंगे, तो आपको लाब होगा, अब हम बात करेंगे, नेक्स राशी, जो कि है करक, तो करक राशी वालों आपका दिन अच्छा है, और परिवार के सहयोग से आपको इखास काम पूरा कर सकते हैं, स्वास की दश्च्रिकोर से भी आपका स्वास तच्छा रहा, क्योंकि करक राशी वालों को करक राशी वाले जितने भी हैं, जितनी शिपकी उपासना करेंगे, उतना जदा आपको लाब मिलेगा, स्क्रीम सफेद रंग आपके लिए हमेशा से शुब रहा है, लेकिन यदि आप सूरे के उपासना करते हैं, लाल रंग के कपड़े पहनेंगे, तो आपको और भी अच किजिएगा, थोड़ा सा आपको डाउन फिल हो सकता है, लेकिन कारे छेतर आपका अच्छा रहेगा, आपको अच्छी जल्स मिलेंगे, आपको अपने फेवर में चीज़ों करने के लिए थोड़ा सा बगवान श्री गडपती मेरे से ध्यान करने चाहिए, और हरे रंग का या फिरोसी कलड़ का फ्योग कीजिए, चार अंबर आपके लिए श्यूब रहेगा, और साथ में गडपती का ध्यान कीजिएगा, तो आपको निश्यूत रूप से लाब मिलेगा, अगर हम बात करते हैं कन्या राशी वालो की, तो कन्या राशी वालो, अगर आपके बारे म के लिए आपको जो जो चीजे चाहिए, उन सब के आप कोशिश कर रहे हैं, थोड़ सी बतकिस्मत ही आपके साथ है, तो आपको क्या करना चाहिए, शिंदेप की उपाई करने चाहिए, भगवान शिदेप से अपनी पापों के लिए श्यमा मांगे, शिंदेप की दर्शन की नेक्स राशी आती है, तुला राशी, तुला राशी वालो आप घुमने फिरने जा सकते हैं, तोड़े शौक पूरे कर सकते हैं, किसी धार भी इससान की यादरा कर सकते हैं, उड़ जवान बने रहेंगे, और परिवार के साथ हलका फूल का तनाब हो सकता है, लेकिन प्या जाल रंग आपके लिए शुक रहेगा, एक नमबर आपके लिए लग्की रहेगा, इससे आप उड़ जावान बने रहेंगे, उसके बार जो नेक्स राशी हमारे आती है, अब हम बात करेंगे वरश्रिक राशी वालो परश्रिक राशी वालो आपका दिन सफलता और प्रसं आपके लिए एक नमबर अच्छा रहेगा, आपके लिए चार नमबर भी अच्छा रहेगा, हरा फिरोजी रंग या लाल रंग के कपड़े पहनेंगे, तो रिश्यत रूप से आपको लाब मिलेगा, अब हम बात करते हैं धानू राशी वालो की, तो धानू राशी वालो की करें में नहीं दिशा मिल सकती है, प्यार संबंद मजबूत हो सकते हैं, आपके पती से थोड़ा बात किसी बात पर मन मुटाब हो सकता है, थोड़ी से मानसी गृप से आपको साथ दुष्टी तो है इस बार, आपके रिलेशनिशिप अच्छे रहेंगे, कारिस्थल में अच्छा चाहते हैं, तो भागान विश्णु के सहस्तर नाम का जाप कीजे, या कब सम एकस्वाट नामों का जाप कर लीजे, आर साथ में भागान विश्णु को के लगा, या कुछी पीली वस्तु का लड़वारा का भोग लाएंगे, इससे आपके रिए फाइदमन होगा पांच नंबर आपके लिए शुब रहेगा, और पीले वस्तु आपके लिए अच्छे रहेंगे, अब हमें आते हैं मकर, मकर राशी वालो आत्विशास अपका बना हुआ रहेगा, और आपका अच्छा दिन बना हुआ है, शाम को आपको अच्छी ख़वर में सकती है, आप आपके जीवन को और पी अच्छा करना चाहते हैं, तो भगाउन शीव की पासना कीजिए, उनको जल चड़ाएंगे, तो इसे आपको लाब मिलेगा, और भगाउन शीव आपकी कृपे कृपा बनाए रखेंगे, सब्ये द्रंग आपके लिए शुब रहेंगे, अब हम बात की कोई दिक्कत या समस्या दिखाये नहीं देती है, और अपने जीवन को बहतर होना चाहते हैं, तो हन्मान जी को पासना कीजिए, हन्मान जी को बुंदी के लड़्डू चुडाइए, और अपने सर से एक सिक्का उतार के किसी गरीब को दान कर दीजिए, इससे आपको नि आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, आपके साथ ही आपको मदद करने वाले हैं, कुल मिला कि आपका टाइम अच्छा है, बहतर है, और आत्विशास आपका अच्छा पना रहेगा, यदि आप चाहते हैं आपकी जिंदगी में और पी अच्छा हो, चंदमा को थोड़ा बजब और गड़पती से प्रात्ना किजे कि आपके दिन को और भी शुब बनाएं, संदर बनाएं, तो ये था 12 राशियों का राशिफल, आप अधिक जान के रहे हैं, ये मुझे मैसेज कर सकते हैं 97 822 840 पे, मेरा दूसरा नमबर है 8126 476 399, मेरे दोनों ही नमबरों पर आप मु या क्लिनिकल हिपनोथारपी के लिए और सागी रिडिंग के लिए आप कॉंटेट कर सकते हैं, गार्डेड मेडेशन के लिए और अगर आप भरद्वारा के मिलना चाहें, तो आपको रेस्टेशन कराना होगा, तो आज के लिए इतना ही, आपका दिन शुभ हो, मंगल हो, और हमेशे खुश रहिए, धन्यवाद.